30 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में स्वतंत्रता सेनानी व राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान प्राप्त पंडित बिशंबर सिंह व वीरांगना माता रामकली देवी के यहाँ जन्मा एक बच्चा। शुरू से ही योग, यज्ञ, स्वास्थ्य, सेवा व परोपकार का रुझान लिए था। तरुणाई में उसे सिनेमा नहीं, संत ही भाए। 16 साल की उम्र में उसके लिए राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन ने लिखा, you have prepared yourself for service to God, country and your fellow men. I wish you God speed. इसी छोटी उम्र में पाक छाताधारियों को पकड़वाने में इस तरुण की बहादुरी को field marshal general Samuel Manekshaw ने सम्मानित किया। सेना व पुलिस के प्रति आकर्षण व अभिनय के शौक भी इन्हें अध्यात्म व अभ्यास से विमुख न कर सके, क्योंकि इन्हें तो गुरु ही बनने के लिए रचा गया था। इनका व्यसन पतंजलि, दयानंद, विवेकानंद, कबीर सरीखों से दोस्ती और बजरंग बली की सेवा ही रहा, जिसने इन्हें फौलादी जिस्म के दिल्ली श्री, अर्जुन व प्रताप श्री, हिमाचल श्री, भारत श्री जैसे खिताब और योग सेवा का धर्म दिया। मात्र 21 साल की आयु में 1973 में मोक्षायतन योगाश्रम की स्थापना करके इन्होंने स्वयं को अपने असंख्य शिष्यों में घोल दिया। योग गुरु स्वामी भारत भूषण मात्र उनतालीस वर्ष की आयु में योग साधना के क्षेत्र में राष्ट्रपति से पहला पद्मश्री सम्मान पाने वाली विभूति हैं। इन्हें सीसीएस यूनिवर्सिटी से मानद डीलिट उपाधि भी प्राप्त है। गृहस्थ संन्यासी के रूप में विख्यात गुरुदेव ने 1990 से अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव की शुरुआत करके योग का संदेश करीब 60 से अधिक देशों तक पहुंचाया। योग साधना के क्षेत्र में योगदान के लिए इन्हें पुलियान इंटरनेशनल क्लब चाइना द्वारा global gem of yoga, Zee News व उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अवध सम्मान व लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, साथ ही एम्स द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिए गए और इंडिया टुडे द्वारा 2011 में इन्हें भारत के 50 ऊंचे और असरदार लोगों में शुमार किया गया। व राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय चैनल्स ने इनके व्यक्तित्व पर डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स बनाई। गुरुदेव ने अनेक मंत्रालयों, प्रशासनिक व पुलिस अकादमियों, सेना व पैरामिलिट्री फोर्सेस, विश्वविद्यालयों आदि में विशेषज्ञ के रूप में योग शिक्षा की शुरुआत की। महामहिम राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष व गवर्नर समेत देश विदेश की अनेक विभूतियों ने मोक्षायतन योग संस्थान पहुंचकर उनके योग व समाज सेवा अभियान को सराहा। गुरुदेव ने योग केंद्र, जिम्नेजियम्स, स्कूल, कॉलेज की स्थापना के साथ साथ लोक कल्याण के लिए 1990 से मानवता की भेदभाव रहित सेवा के लिए लाइव ब्लड बैंक की शुरुआत करके युवा शक्ति को देश व मानवता के लिए उपयोगी बनने की दिशा दी। गुरुदेव के अनेक शिष्य आज अनेक देशों में भारतीय योग का परचम लहराने के साथ साथ योग व अध्यात्म द्वारा एक बेहतर दुनिया बनाने की दिशा में कायम रहे हैं। भारतीय योग की मौलिकता को सुरक्षित रखने के लिए इनके द्वारा आरंभ किया गया भारत योग आज विश्व भर में व्यापक रूप ले चुका है। व भारत योग पर 32 से ज्यादा टीवी शोज राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय चैनल्स पर प्रसारित हो चुके हैं। योग गुरु होने के साथ साथ वंदनीय गुरुदेव एक आदर्श पुत्र, भाई, पति, पिता, मित्र, दादा व नाना के रूप में भी स्वयं में एक मिसाल है। गुरुदेव के जन्म दिवस पर हम सभी साधकों की ओर से उन्हें कोटि कोटि नमन। ओम गुरुवे नमः।
योगस्थ कुरु कर्माणि संगम त्यक्त्वा धनंजय सिद्ध्य सिद्ध्य समो भूत्वा समत्वम योग उच्यते। योगेश्वर भगवान कृष्ण ने गीता में विषाद से ग्रस्त, निराशा से ग्रस्त, हताशा से ग्रस्त और युद्ध से विमुख हुए अर्जुन को पुनः कर्तव्य पथ पर लाने के लिए यह उपदेश दिया। हम सब लोगों के लिए युगों युगों से योग ऐसी विद्या बन गई है कि हर चीज़ का सॉल्यूशन हम इसमें खोज लेते हैं। एक सूक्ति है कि प्रयोजनम अनुद्दिश्य मंदो अपि न प्रवर्तते। बिना प्रयोजन के तो कोई मूर्ख व्यक्ति भी कार्य नहीं करता है, और हम तो अपने आप को अशरफुल मखलूकात समझते हैं और समझते ही नहीं, घोषित हैं कि परमात्मा ने जितनी कृतियाँ बनाई हैं उनमें सर्वोत्तम कृति है मानव। तो फिर हम बिना सोचे समझे, बिना हित समझे किसी कार्य को करें, ऐसा कैसे हो सकता है? सच्चाई तो यह है कि बिना सोचे समझे जब हम करते हैं तो तो अहित होता है, लेकिन अगर विचार पूर्वक हम किसी कार्य को करते हैं, विवेक पूर्वक किसी कार्य को करते हैं, तो उसमें निश्चित रूप से हमारा हित है। योग को एक जीवन शैली के रूप में जो प्रतिपादित किया है ऋषियों ने हमारे लिए, स्वयं भी उन्होंने उसका अनुसरण किया, कसौटी पे कसा और पाया कि इहलोक और परलोक दोनों में ही सफल जीवन के लिए हमको अगर कोई सर्वोत्तम साधन प्राप्त है तो वो योग की साधना है। आज जो परिस्थिति हमारे सामने है वो बिल्कुल ऐसे ही समझें जैसे कभी अर्जुन के सामने परिस्थिति थी। आज वही परिस्थिति मनुष्य के सामने, हर मनुष्य के सामने है कि जो काल का विकराल रूप उसको दिख रहा है, वो उसको भय दे रहा है, वो उसको शंका दे रहा है, वो उसकी जीवनी शक्ति का और जिजीविषा का हरण कर रहा है, निराशा की तरफ उसको धकेल रहा है।
मृत्यु की विभीषिका उसे हर समय दिखाई दे रही है और एक ऐसे अज्ञात शत्रु के द्वारा जिससे सीधे सीधे सामने खड़े होकर के लड़ा भी नहीं जा सकता। बल्कि कहें कि थोड़ा सा महाभारत कालीन जो चुनौती अर्जुन ने झेली, उससे भी ज़्यादा बड़ी चुनौती इस समय मानवता के सामने है। लेकिन क्या हम निराश हो जाएँ? क्या हम हताशा में चले जाएँ? नहीं, हमें अंगड़ाई लेकर के खड़ा होना होगा। भय और पलायन कभी किसी समस्या का समाधान हुआ ही नहीं है। अगर कृष्ण ने सोलह बार बार युद्ध भूमि से पलायन भी किया है तो वो एक योजना के तहत किया है और उस योजना का लक्ष्य था सफलता। दुश्मन को उसने एग्जॉस्ट किया और उसका परिणाम यह हुआ कि सत्रहवीं बार जो रणछोड़ कहलाने लगे थे भगवान कृष्ण, वो विजेता हुए। ऐसे ही अगर हम अपने घर में सीमित हो जाते हैं, अगर हम जो प्रतिदिन की हमारी बाहर की गतिविधियाँ हैं उनको कुछ समय के लिए टाल देते हैं, वो बिल्कुल ऐसे ही हमें सुरक्षित करता है जैसे कछुआ अपने अंगों को समेट लेता है ताकि बबाल टल जाए और फिर से हम सामान्य जीवन जिएं। योग एक ऐसा अस्त्र है हमारे हाथ में जिससे मन भी चंगा होता है और तन भी चंगा होता है। इसलिए मैंने कहा कि नान्य पंथा और कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि अगर हमारे पास सारे अस्त्र भी हों, सारे शस्त्र भी हों और हमारे पास धैर्य और विवेक न हो तो हम संदिग्ध स्थिति में हो जाते हैं, हमारी सफलता संदिग्ध हो जाती है। और विवेक का और धैर्य का जो स्रोत है वो योग है हमारे लिए। जिस समय पिछले वर्ष 2020 में कोरोना का संक्रमण पूरे दुनिया ने झेला, उस समय कोई वैक्सीन नहीं थी। दुनिया की नज़रें भारत पर टिकी हुई थी क्योंकि यहाँ पर योग है। ये बहुत बड़ी सफलता थी हमारी कि दुनिया की लगभग सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश होते हुए भी हमने न सिर्फ बिना वैक्सीन के ही कोरोना पर पार पाया, बल्कि हमने कोरोना की वैक्सीन भी डेवलप की।
और उस समय इसका आधार था केवल आत्मसंयम, केवल अनुशासन, केवल अपनी जीवनी शक्ति को बढ़ाना और उस समय में जो योग का अस्त्र भारत ने दुनिया को दिया था और उसमें भी विशेष रूप से मुझे खुशी है कि मोक्षायतन योग संस्थान ने कोरोना के प्रिवेंशन के लिए और जीवनी शक्ति को बढ़ाने के लिए और यहाँ तक कि जो लोग कोरोना से की महामारी से ग्रसित होकर के, सुरक्षित होकर के बाहर वापस भी आए तो उनको पुनः सामान्य जीवन, सकारात्मक जीवन देने के लिए एक प्रोटोकॉल डेवलप किया। उसका एक विश्वव्यापी स्वागत हुआ। इस समय एक नहीं, दो दो वैक्सीन हम विकसित कर चुके हैं और दुनिया को दे भी रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये जो वायरस है ये और विकराल रूप लेकर के हमारे सामने आया है। इस परिस्थिति में क्योंकि ये दिखाई दे रहा था कि ये संकट अभी टला नहीं है, इसलिए हमने इस बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आने से पहले ही, जिस समय 28 मार्च को यानी होली के दिन हमने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कार्यक्रम श्रृंखला का कर्टन रेजर आयोजित किया। उस कर्टन रेजर में मुख्य ध्येय ही दिया कि एक युद्ध कोरोना के विरुद्ध, Yog Yudh Corona के विरुद्ध, कि योग के अस्त्र से हम इस लड़ाई के ऊपर भी पार पाएंगे। योग की जो लड़ाई है वो हमला करने वाली लड़ाई कभी नहीं रही। योग की लड़ाई सुरक्षात्मक लड़ाई है। योग की लड़ाई सकारात्मकता की लड़ाई है। योग की लड़ाई निर्भयता और विवेक की लड़ाई है। योग की लड़ाई अपनी जीवनी शक्ति को बढ़ा लेने की लड़ाई है। और अगर कोई समस्या की रेखा हमारे सामने खींची हुई भी है तो इन अस्त्रों के माध्यम से हम उसको छोटा कर देते हैं, क्योंकि उस ये अस्त्र उससे बड़ी लंबी रेखा जो है वो सिद्ध हो जाते हैं। हमने सोचा और ये विचार किया कि दोबारा से उतनी बड़ी संख्या में, जैसे माननीय प्रधानमंत्री जी के आवाहन पर जब दुनिया ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को स्वीकार किया, तो पहला जो समागम था राजपथ पर करीब चालीस हज़ार लोगों के द्वारा हुआ, उनका समागम था। उसके बाद दोबारा हुआ अगले साल 2016 में, तो वो लगभग एक लाख लोगों का समागम था। और ऐसे समागम जगह-जगह हुए। मैंने भी भारत में, भारत से बाहर दूसरे देशों में जाकर के बड़े योग के समागम किए। लेकिन हमें दिख रहा था कि आने वाला समय युद्ध का तरीका बदलना पड़ेगा। जो आज Indian_yoga_association ने, आयुष मंत्रालय ने, भारत सरकार ने अपनाने का आह्वान किया है कि हम वर्चुअल प्रोग्राम्स कंडक्ट करें, यानी दूर से ही हमारा संवाद बना रहे। और ये योग की शक्ति वैसे भी हमेशा से रही है। अब तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स बहुत डेवलप हो गए हैं, मीडिया, सोशल मीडिया बहुत पावरफुल है, लेकिन जो आत्मशक्ति का मीडिया है, जो स्वरों के विज्ञान का मीडिया है, वो युगों युगों से बहुत एक्टिव रहा है। और भारतीय योग मनीषा ने दुनिया को सिखाया कि योग स्वरों का विज्ञान है। स्वर्ज्ञानात् परम ज्ञानम, स्वर्ज्ञानात् परम धनम, स्वर्ज्ञानात् परम गुह्यम नवादृष्टम नवाश्रुतम। हम स्वर विज्ञान के माध्यम से भी, अपनी आत्मिक शक्ति के विस्तार के माध्यम से भी अपने चित्त की निर्मलता में जुड़ करके, परम निर्मल परमेश्वर के साथ जुड़ करके हम अपने अस्तित्व का दायरा बढ़ा लेते हैं। जैसे एक माँ के अस्तित्व का दायरा बढ़ करके उसकी संतान तक पहुँच जाता है, एक प्रेमी के अस्तित्व का दायरा बढ़ करके उसके प्रेमी या प्रेमिका तक पहुँच जाता है, एक योगी का प्रेम का दायरा बढ़ करके व्यष्टि से समष्टि तक पहुँच जाता है। तो माँ का बच्चा अगर सात समुद्र पार भी किसी खास परिस्थिति में, दुख में, विषमता में है, तो उस माँ की नींद यहीं हराम हो जाती है।
ऐसे ही मित्र को कहीं कुछ हो रहा है लेकिन वहाँ पर भी संवाद स्थापित हो जाता है और स्वरोदय विज्ञान के माध्यम से अपनी इस कनेक्टिविटी को हम काफ़ी बड़े दायरे तक बढ़ा सकते हैं। तो योगी इस परिस्थिति का एहसास कर चुके थे और इसीलिए ये सोचा गया और मैंने कहा कि इस समय तो हमारी सरकार ने यह आह्वान किया कि भीड़ न जुटाई जाए, लेकिन शारीरिक दूरी, जिसको हम फिजिकल डिस्टेंसिंग कहते हैं, उसको रखते हुए भी हम आत्मिक निकटता का एहसास और उसके प्रयोग कर सकते हैं। आज चाहे वो तरीका हो, और अगर वो तरीका उपलब्ध नहीं तो स्थूल तरीका जो हमारे पास में ये सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए अपने योग के जनजागरण अभियान को जिंदा रखने का और जन जन को उससे लाभान्वित कराने का निकाला, वो ये है कि हम इस आ, सोशल मीडिया के माध्यम से, हम इंटरनेट के माध्यम से अपने इस अभियान को, योग अभियान को, जुड़ने के अभियान को और जगाने के अभियान को जारी रखें। Yog Yudh Corona के विरुद्ध जारी रहेगा। प्राय इस समय जो चर्चाएँ हम सुन रहे हैं, खासतौर से टेलीविज़न के माध्यम से या अन्य समाचारों के माध्यम से, तो उसमें अधिकांशतः जो भयावह चेहरा है वो सामने लाया जा रहा है और उसका परिणाम ये हो रहा है कि लोगों में इसके प्रति भय का वातावरण बढ़ता चला जा रहा है। भय के वातावरण ने जीवनी शक्ति का हमेशा ह्रास ही किया है। समस्या है तो है, और वो समस्या आज कोई नई नहीं है, क्योंकि इन समस्याओं में हम डरते किस चीज़ से हैं? मरण से। मरण तो हमेशा से ही रहा। क्या हम कभी मृत्यु के चंगुल से बच सके हैं? सच्चाई तो यह है कि हम इस चीज़ को जान लें कि हम जीवन और मृत्यु साथ साथ चलते हैं। एक ही सिक्के के दो पहलू हैं।
कफन बढ़ा तो किस लिए, ए नज़र तो डबडबा गई, सिंगार क्यों सहम गया, बाहर क्यों लजा गई, न जन्म कुछ न मृत्यु कुछ, बस ज़रा सी बात है, किसी की आँख खुल गई, किसी को नींद आ गई। सिलसिला तो यही रहा है। तो क्या डर करके हम उस मौत से कभी बच सके हैं या कोई बच सका है? सच्चाई तो ये है, कहते हैं कि warriors never taste the death but once, cowards die many times before their actual death. तो विवेक क्या कहता है? विवेक ये कहता है कि योग एक विराट विज्ञान है, विशद विज्ञान है, और उसमें हर परिस्थिति के लिए रास्ता है। खुशी भी हमें मार देने वाली होती है। बहुत से लोग हैं कि जब खुशी का कोई समाचार मिलता है तो उसको भी झेल नहीं पाते। अगर किसी किसी विपन्न व्यक्ति को जो रोटी के लिए भी तरस रहा है, जिसके तन पर कपड़ा भी नहीं है, उसको अनायास ये पता चल जाए कि उसकी एक करोड़ रुपए की लॉटरी खुल गई, तो उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है, प्राणांत हो जाता है। तो खुशी भी हमारे लिए मृत्यु का ही साधन है। मौत ही इंसान की दुश्मन नहीं, जिंदगी भी जान लेकर जाएगी। तो ये तो तय है। साक्षी भाव जिसको हम कहते हैं, वो केवल योग के माध्यम से हमको मिलता है, ध्यान के माध्यम से हमको मिलता है। तो जो भी परिस्थिति हमारे सामने हो, उस परिस्थिति में सर्वोत्तम क्या हो सकता है वो हम खोज लेते हैं और उस परिस्थिति में उस साधन से इलाज कर लेते हैं। एक समय है, क्योंकि जो समय इस समय आया है उस समय योग की गूढ़ विद्याएं, योग की गूढ़ क्रियाएं, योग के जटिल आसन, योग का अध्यात्म परक तत्वज्ञान उतना कारगर नहीं। क्यों? क्योंकि उतना स्वीकार करने की अवस्था भी मनुष्य की नहीं है। वो चाहता है कि इस समय जो मैं इस जंजीरों में बंधा हुआ हूं, डर की और निकट आती हुई मौत की, मुझे फिलहाल वहां से राहत मिल जाए, बाकी काम फिर करेंगे। और वो गलत नहीं है ऐसा सोचने में।
इसलिए योग की जो सामान्य कक्षाएँ हैं वो सब स्थगित कर दी गई हैं और जो इस समय हमारे काम आने वाली विद्या है उसका हम उपयोग करते हैं। तो जो कोरोना रोधी कैप्सूल प्रिवेंशन के लिए, इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, पॉजिटिविटी को बढ़ाने के लिए हमने लिया, उसमें बहुत आसान आसान सी चीज़ें हैं। क्योंकि इस समय ये पीड़ा केवल योगियों के ऊपर नहीं है, बल्कि योगी तो अभी बचे हुए हैं इससे, लेकिन योगी, मैंने कहा कि वो दूसरे की पीड़ा को अपनी मानता है और उसे मानना भी चाहिए, तभी तो योग है ना, वरना तो योग कैसा, अपनी अपनी राह, हम एक दूसरे के प्रति संवेदनशील भी नहीं, एक दूसरे के दुख दर्द को सहे नहीं, जाने नहीं, तो कैसा योग। तो इसलिए उसे जानते हुए हमने कहा कि ये जो पीड़ा है वो आम आदमी की है जिसने कभी योग साधना नहीं की है। ऐसे लोगों के लिए हैं जो अब ये चाहते हैं इस समय कि इस समय कुछ ऐसा बता दिया जाए कि हम योग से अपनी जीवनी शक्ति को बढ़ा लें। आज जो समस्याएँ सामने इस वाले दौर में आ रही हैं, जो सेकंड स्ट्रेन आया है कोरोना बीमारी का, वो ऐसा आया है कि उसमें व्यक्ति को ऑक्सीजन की कमी हो रही है। उस समय सीधे सीधे फेफड़े संक्रमित हो रहे हैं, लेकिन रास्ता उसका वो ही है। पहले जो उसका जो स्ट्रेन था पहले वाला पिछले साल, उसमें ये था कि ये नासिका पे पता चल जाता था, ये पता चल जाता था कि ये इतना समय हमारे नेसल ट्रैक में रुकेगा, चैम्बर में रुकेगा और तब जो है चार पाँच दिन बाद ये लंग्स को इफ़ेक्ट करना शुरू करेगा। तो हम एक पड़ाव के हिसाब से तैयारी कर रहे थे, यानी लोग तैयार हो जाते थे उसके लिए। लेकिन अब उसका सीधा इफ़ेक्ट, यानी उसको ट्रैक तो वही है, उसी तरह ये ड्रॉपलेट्स के माध्यम से, उसी तरह से ये नासिका के और मुख के माध्यम से हमारे शरीर में जाता है, लेकिन इसकी पेनिट्रेटिंग पावर इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि जब ये सीधा फेफड़ों के ऊपर असर कर देता है तब हमको पता चलता है। लेकिन जो सूक्ष्म शत्रु है उससे लड़ने के लिए सूक्ष्म हथियार ही हमारे काम आएगा। और इसीलिए मैंने कहा कि जो योग की विद्या है, सूक्ष्म विद्या है, वो स्वरूप हमें छूना होगा।
ध्यान के माध्यम से हम इस पे पूर्णतः पार पाएंगे, अपने लिए भी उस रोग का निवारण करेंगे और अन्यों के लिए भी हम जीवनी शक्ति का संक्रमण करेंगे। जैसे रोगी के अंदर रोग का संक्रमण हो जाता है और वो प्रभावित होता है, ऐसे ही उस रोगी के अंदर हम योग का संक्रमण करें और वो जो भाव तरंगे हैं ध्यान के माध्यम से दी जाने वाली, सकारात्मक चिंतन के माध्यम से दी जाने वाली, उनके द्वारा उसकी जीवनी शक्ति का विस्तार हो। लेकिन जिसके ऊपर हम इसको प्रयोग कर रहे हैं उसको अभी नहीं पता है। वो चाहता है कि मैं इस बंधन से मुक्त हूं। इसलिए जो प्रोटोकॉल दिया गया था, कोरोना रोधी प्रोटोकॉल, तो उसका पालन करना चाहिए। उसमें हमने वो आसान सी क्रियाएं दी हैं जो आप किसी भी अच्छे योग साधक से, किसी योग शिक्षक से, वो किसी भी संस्था का हो, ये कोई ज़रूरी नहीं कि हर जगह मोक्षायतन योग संस्थान के जो प्रशिक्षित शिक्षक हैं या प्रशिक्षक हैं वो ही जाकर के सिखाएं, ऐसा ज़रूरी नहीं, क्योंकि ये योग की विद्या तो ऋषियों से चली आ रही है और सबके पास में है। जहाँ जहाँ भी, जिन जिन संस्थाओं के माध्यम से भी, जिन जिन व्यक्तियों के माध्यम से, साधकों के माध्यम से योग का शिक्षण हो रहा है, वो ऋषियों का कार्य ही हो रहा है, वो लोक कल्याण का कार्य ही हो रहा है। तो ये आसान सी क्रियाएं तो हर कोई योग शिक्षक आपको सिखा सकता है। मैं यहाँ उनका उल्लेख करना चाहूँगा। उनमें भी वो क्रियाएं हैं जो इस समय संक्रमित रोगी भी हैं, जो बेड पर पड़े हुए भी हैं, वो भी उसका लाभ ले सकते हैं। आप देख रहे हैं कि प्रकृति ने तो हमें ऑक्सीजन खूब खुल करके दी थी और दी हुई है, लेकिन हम न तो प्राणायाम करते हैं, ना हम प्रकृति के पास जाते हैं। हम लोग तो सोचते हैं कि अपने शेल्स में जो एसी कमरे हैं, जो सुख सुविधाओं के क्षेत्र हैं, वहीं पर रह कर के अपना च-, काम चला लें। लेकिन वहाँ भी प्रकृति ने आज बताया कि ऑक्सीजन की कमी हो रही है। वायुमंडल में ऑक्सीजन पूरी है, लेकिन आपकी उसे लेने की क्षमता कम हो गई है। माँ दे रही है, लेकिन हम माँ से उसके दिए हुए दुग्ध का पान ही करने की सामर्थ्य खो बैठे हैं। तो इस परिस्थिति में कैसे काम चले? तो यहाँ भी योग माता हमारी मदद करती है। जो क्रियाएं आपको हम बता रहे हैं उनमें खास तौर से नेति के बारे में बताया गया, क्योंकि गर्म पानी का अक्सर चर्चा होती है कि भाई गर्म पानी पीना चाहिए। गर्म पानी पीना बहुत अच्छा है, लेकिन जो इस समय तत्काल ज़रूरत है वो गर्म पानी पीने में उतना हमें लाभ नहीं देगा। उसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, उनका फ़ायदा बताना यहाँ ज़रूरी नहीं, इसीलिए हमने इसको प्रोटोकॉल में भी लिखा है। लेकिन इस समय जो इमरजेंसी है उसमें गर्म पानी की भाप, 60 डिग्री वाला पानी, 50 डिग्री सेंटीग्रेड जो गर्माहट है उस वाला पानी, 70 डिग्री वाला, जिसमें हम कोरोना वायरस को, क्योंकि इसका जो रूट है वो जो हमारे साइनस है उसका भी जो इनर पार्ट है उसमें जाता है वो, तो मुंह से जो गर्म पानी हम पी रहे हैं वो ग्रास नली से चैम्बर में उसको रा, राहत देगा। लेकिन जो नासिका के माध्यम से भाप के द्वारा, गर्म भाप के द्वारा जो हम ट्रीटमेंट लेंगे, दिन में दो बार हम गर्म भाप नाक के माध्यम से लें पाँच पाँच मिनट के लिए केवल, तो वो हमें ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगी। दूसरी चीज़ जो हमें करनी चाहिए वो है नासिका में सरसों के तेल का लगाना या नासिका में गाय के घी का लगाना, क्योंकि इसमें केवल एक वायरस नहीं बल्कि वायरस हो या हमारा एनिमी बैक्टीरियाज हो, वो वहाँ पर अटक सकते हैं और उनको वहाँ पर हम डिटेन कर सकते हैं। उसके बाद नेति कर्म, ख़ास तौर से जल नेति और सूत्र नेति। जो लोग ये सोचते हों कि अब इस लेवल पर, क्योंकि ये सीखने की चीज़ है, लेकिन जो वो नहीं कर सकते, जो इस समय सपोज़ वो क्वारंटाइन ही हो गए हैं और वहाँ पर योग सिखाने वाले व्यक्ति वहाँ पर नहीं हैं, तो वो इतना काम तो कर ही सकते हैं कि अपनी कटोरी में गुनगुना जल, नमक वाला जल ले करके अपनी नाक के पास लाएं और नाक के माध्यम से आराम से उसको इन्हेल करें तो वो आपके मुख में चला जाएगा। फिर उसको आप मुख से निकाल दें। नहीं ये भी कर सकते तो केवल विरेचन क्रिया, ये वो अस्त्र हैं जो सारे आपके पास हैं और आपके काम आएंगे। विरेचन क्रिया आप जो भारत योग का यूट्यूब चैनल है उस पर जाएं या मेरा नाम ही लिखें अपने इंटरनेट पर तो मिल जाएगा। आचार्य प्रतिष्ठा का नाम लिखें तो मिल जाएगा। अपने आसपास के योग शिक्षकों से उसकी शिक्षा लेना चाहें वो भी आपको बता सकेंगे, क्योंकि अब ये भारत योग की क्रियाएं जो भारतीय योग विद्या के मूल रूप को बचाए रखने के प्रयास में विकसित की गई हैं, वो वैश्विक हैं, सबके लिए हैं और सबकी हैं, तो उन्हें सिखाने वाले भी अब सब जगह मिल जाते हैं। तो विरेचन क्रिया का अभ्यास करें, यानी जोर जोर से सांस को छोड़ना, इसका अभ्यास हमें करना है। कपालभाति का एक विकसित रूप है, उसको हम करें। आसनों में अश्वत्थासन का अभ्यास, गोमुखासन का अभ्यास, उत्तान मंडूक आसन का अभ्यास, सिंह गर्जन गति का अभ्यास, पेट के बल लेट करके सर्प आसन का अभ्यास, ये वो आसन हैं जो आपको इसमें निश्चित लाभ देंगे। और मैंने कहा कि जैसे वर्तमान परिस्थिति में जिस समय हमें सांसों पे बनाई है और ऑक्सीजन लेवल हमारा बहुत गिर रहा है, तो उसके लिए पिछले साल ही हमने ये प्रोविज़न दे दिया था कि जो प्रोन पोजीशन है, यानी पेट के बल लेट करके बाल आसन करने का अभ्यास, सर्प आसन करने का अभ्यास, उससे आप हाथों हाथ अपना ऑक्सीजन लेवल बढ़ा सकते हैं। यही नहीं बल्कि हमने रिस्क फ्री रखते हुए आपको दिया। अक्सर कहा जाता है गुब्बारे फुलाने का अभ्यास करिए, लेकिन मनन पूर्वक ये देखने में आया कि गुब्बारा गुब्बारा फुलाने से लंग्स की एक्सरसाइज तो होती है, लेकिन वो उतनी सुरक्षित नहीं है, क्योंकि उसमें पेट्रोलियम पार्टिकल्स जो हैं वो रबर पार्टिकल्स वो उसके अंदर भी होते हैं। आपने कभी गुब्बारा फुलाया हो और बड़े साइज़ का, तो आपने देखा होगा कि उसमें से जब आप वापस सांस उसको छोड़ते हैं, यानी श्वास से उसके अंदर हवा भरने के बाद मुंह हटाते हैं, तो उसमें उसकी जो वापसी की हवा है वो कई बार आपके लंग्स को नुकसान भी दे सकती है। इसलिए यहाँ पर जो भारत योग का प्रोविज़न इसमें दिया गया, वहाँ पर शंख ध्वनि का दिया गया कि हम लोग शंख ध्वनि के द्वारा अपने लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाएं और ऑक्सीजन लेवल अपने शरीर का बढ़ाएं। प्रणव ध्वनि करें लास्ट में बैठ करके, यानी ओम का लंबा उच्चारण करें। अगर किसी भाई को लगता है कि ओम बोलना कठिन है और ओम बोलना उसके लिए संभव नहीं है, तो वो केवल गहरा श्वास लेकर के दीर्घ उकार यानी दीर्घ उच्चारण करें, जिससे कि पूरा एक्सहेलेशन हो, पूरा नाभि जो है उसका कंट्रैक्शन हो, और उसके बाद उन्हें और अधिक इनहेलेशन करने का मौका मिले, गहरा सांस भरने का मौका मिले। तो इसका अभ्यास करना। और जो कुछ भी नहीं जानते तो उनके लिए हमने एक लास्ट प्रोविज़न इसके अंदर दिया कि वो मुक्त हास यानी अट्टहास का अभ्यास करें। अक्सर हम जब हंसना छोड़ देते हैं, लोग अक्सर ये समझते हैं कि yoga is a very serious subject, उसे गंभीर सब्जेक्ट मानते हैं, जबकि सच्चाई ये है कि योग में तो सीरियसनेस ख़त्म हो जाती है, सिंसियरिटी बढ़ती है। आप सिंसियरिटी के साथ लाफ्टर करें, चाहे जो मजबूरी है, हंसना बहुत ज़रूरी है। तो आप देखेंगे कि आपकी ऑक्सीजन लेवल भी और जिजीविषा यानी जीवनी शक्ति भी दोनों ही खूब अच्छे से बढ़ेंगी और आप किसी भी विषमता पर पार पाने की स्थिति में आ जाएंगे। अंततः आता है ध्यान। ध्यान की वो अवस्था है जिसमें आप कम से कम ऑक्सीजन में भी अपनी जीवनी शक्ति को बहुत अधिक बढ़ा करके रख सकते हैं। और ध्यान में केवल अगर आप कोई भी तरीका नहीं जानते, कोई टेक्निक नहीं जानते, तो केवल आत्मदर्शन का ध्यान करें, यानी आत्मदर्शन का अभ्यास करें। थोड़ी देर के लिए बैठें और ये देखें अपने आप को कि मैं परमात्मा की सर्वोत्तम कृति हूँ, मेरे जैसा दुनिया में कोई दूसरा है ही नहीं, और ये सच है। नेगेटिविटी से बाहर आइए और आप जरा सा ध्यान से देखिए तो आप देखेंगे कि वो इतना बड़ा आर्टिस्ट है कि उसने अरबों खरबों की संख्या में जीव बनाए हैं, मनुष्य बनाए हैं, लेकिन एक की भी शक्ल दूसरे जैसी नहीं है, जो का त्यों कॉपी कोई किसी की नहीं है। तो आप अपने आप को सचमुच सराहें कि मैं परमात्मा की सर्वोत्तम कृति हूँ, और उसके बाद ये देखें कि मेरा स्वरूप क्या है। मैं केवल शरीर नहीं हूँ, मैं केवल बुद्धि भी नहीं हूँ, मैं केवल मन भी नहीं हूँ, बल्कि इन सब का जो साक्षी है, इन सबको देखने वाला मैं, वो मैं हूँ। मैं दुख रूप नहीं हूँ, मैं भय रूप नहीं हूँ, मैं तनाव रूप नहीं हूँ, मैं भोग रूप नहीं है, मैं रोग रूप नहीं हूँ। प्राप्तस्य योगाग्निमयम शरीरम, योगाग्निमय शरीर जब हमको प्राप्त हो जाता है तो न तस्य रोगो न जरा न मृत्यु, प्राप्तस्य योगाग्निमयम शरीरम। हम जरावस्था से, मरण से, भय से मुक्त हो जाते हैं। तो सकारात्मक में जब आप देखेंगे तो आप देखेंगे मैं शांत हूँ, सौम्य हूँ, सुंदर हूँ और चिरंतन हूँ, सदैव रहने वाला हूँ। तो उस समय में आप इतने, जिसे कहते हैं कि आत्मा वेल प्रोटेक्टेड हो जाते हैं, वेल गार्डेड हो जाते हैं कि कोई भी बाह्य हमला आपको प्रभावित नहीं कर सकता। केवल अपने आप को थोड़ा पहचानने की शुरुआत करिए, और वो पहचानने की शुरुआत हमें इस रोग से अगर मिल रही है तो ये भी धन्य अवसर हो जाएगा, क्योंकि हम हर उस परिस्थिति को धन्यवाद कहेंगे कि जिसकी वजह से हमें योग के झरोखे में झांकने का मौका मिला। हमें स्वरूपानंद वाप्तिश्च, यानी इस ओर चलने का, अपने जो स्वरूप है उसकी प्राप्ति की ओर चलने का मौका मिला, हमको आनंद की परिभाषा मिली।
तो इसलिए इसको जो इस समय कोरोना का प्रकोप है, उसे भय का साधन न मान करके विवेक ख्याति की तरफ बढ़ने का साधन माने। और मैंने कहा कि मृत्यु हमेशा से हमारे साथ साथ चलती आई है, लेकिन उसके बावजूद भी हम जीवेम शरदः शतम यहाँ तक पहुँचते हैं और भूयश्च शरदः शतात् वहाँ तक भी पहुँचते हैं कि हम सौ साल से आगे भी अपने योगस्थ स्वरूप में रह करके जीवित रहें। जब मृत्यु हर समय हमारे साथ साथ है तो ये रोग तो मृत्यु नहीं है, ये मृत्यु का कारण बन सकता है और उस कोई भी कारण ऐसा नहीं जिसका निदान संभव न हो सके। मैं Indian Yoga Association के द्वारा शुरू किए गए इस प्रयास की सराहना करता हूँ और आप मेरे अपने हैं, इसी भावना से बहुत उदारतापूर्वक, बहुत प्रेमपूर्वक आपको जो संभलने की ये लाठी है या कहिए रोशना दिख, रोशनी दिखाने वाली जो ये टॉर्च है, योग की टॉर्च, ये आपके हाथ में थमाना चाहता हूँ कि इसको बहुत मजबूती से थाम करके रखें। कोई भी नकारात्मक शक्ति इतनी मजबूत नहीं है जो इसको पराजित कर सके। हरिओम।